Manthan 2024 में बहुत स्वागत है आप सभी का। चुनावी माहौल है और चुनाव की तारीखें बस किसी भी वक्त घोषित हो सकती हैं, लेकिन इस बीच बॉर्डर पर किसान जमे हुए हैं, हरियाणा बॉर्डर पर। और सबसे बड़ी बात यह कि 14 तारीख को दिल्ली का रामलीला मैदान एक बड़ी किसान महापंचायत की भी गवाही देगा। किसान एमएसपी की मांग कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि ये देश तकरीबन ढाई साल पहले एक और बड़ा किसान आंदोलन देख चुका है जो इतिहास में दर्ज हुआ और सरकार को झुकना पड़ा, तीनों काले कानूनों को वापस लेना पड़ा जैसा कि किसान कहते हैं। और प्रधानमंत्री Modi ने कहा कि हम फेल रहे, हमारी तपस्या में कोई कमी रही कि हम किसानों को नहीं समझा पाए। और ठीक वैसा ही माहौल अब 2024 के चुनावी संग्राम से पहले नजर आने लगा है। ऐसे वक्त में हमारे साथ भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait मौजूद हैं। पिछले किसान आंदोलन का भी बड़ा चेहरा थे और मैं चाहूंगी कि जोरदार तालियों के साथ Rakesh Tikait साहब का स्वागत कीजिए।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश से वो आते हैं। और मेरा सबसे पहला सवाल राकेश जी आपसे ये कि आप इतने भड़के हुए क्यों रहते हैं? बक्कल तार देंगे, भूस भर देंगे, गांव में नहीं बढ़न देने के, मतलब इतना गुस्सा क्यों करते हैं आप?
भाई जो सामने से जैसा क्वेश्चन करेगा तो उसका उत्तर तो वही देना पड़ेगा ना।
हम्म। नहीं, लेकिन आप सरकार को कहेंगे भूस भर देंगे, बक्कल तार देंगे।
भाई नहीं नहीं, ऐसा नहीं, सरकार को नहीं कहते। अगर सरकार उस तरह की भाषा का इस्तेमाल करेगी तो उसका जवाब वही दिया जाता है।
नहीं, सरकार ने हम्म सरकार तो कह रही है आके बात कर लो।
सरकार प्यार से बात करेगी तो उसको प्यार से जवाब दे देते हैं। कहाँ पे हमको तो 22 जनवरी 2021 के बाद में हमारी तो सरकार से बातचीत हुई नहीं, साढ़े तीन साल हो गए।
हम्म हम्म नहीं तो ढाई साल से तो आप भी गायब हैं।
नहीं नहीं, गायब नहीं।
नवंबर में लखीमपुर खीरी में आपने एक सुलहनामा कराया, समझौता कराया।
हाँ हाँ,
जो सुलहनामा समझौता हुआ कि भाई किसानों के ऊपर से हत्या का मुकदमा खारिज होगा, वो हुआ नहीं। ढाई साल तक आप भी गायब हो गए। और हमारे गांव में तो कहावत है जैसे बैल के सिर से सींग गायब हो जाता है। कहाँ थे आप ढाई साल? अब चुनाव आ गए, आप फिर आ गए,
वो तो ये तो कहावत गधे के सिर से सींग की हो, बैल।
गधे के सिर से मान लीजिए। <laughs>
नहीं, ऐसा नहीं, सब जगह बातचीत चल रही है। जो लखीमपुर का मामला है, लखीमपुर का मामला पूरा सुप्रीम कोर्ट उसको देख रहा है अभी, और पूरा मॉनिटरिंग सुप्रीम कोर्ट के उसमें है। उसमें कोई अधिकारी अभी बहुत मूवमेंट वहाँ पर हुई, आंदोलन भी बड़े-बड़े हुए उसके बाद में भी जब समझौता हुआ, और उसमें जो पीड़ित पक्ष थे उनको मुआवजा मिला था उस टाइम का जो समझौता हुआ था।
नहीं, बात तो हत्या का मुकदमा वापस लेने की थी।
मुकदमे उनसे वापसी नहीं हुए, वे भी हत्या में शामिल होना एक ही केस में करा है पुलिस ने।
जो तीन लोग उधर से मारे गए थे और चार पांच लोग इधर से थे, तो दोनों एक ही केस में कर रहा, सुप्रीम कोर्ट उसको संज्ञान ले रहा है। अब ये पूरा केस कोर्ट में है।
नहीं, चलिए सुप्रीम कोर्ट की तो एक भूमिका हो गई, आंदोलन की भी तो भूमिका होती है ना।
हाँ, भूमिका होगी
आप कहेंगे सरकार क्या आपका बयान है कि हम गोड़ा लाठी चढ़ा देंगे, आपका गोड़ा लाठी काम नहीं कर रहा।
नहीं, गोला लाठी, गोला गोला लाठी
लखीमपुर खीरी में अजय मिश्र टेनी को फिर टिकट मिल गया, कहाँ है गोड़ा लाठी?
देखो, हमने ये कहा है कि उनकी पार्टी में किसको दे रहे, हम इस झंझट में नहीं पड़ते।
हाँ। हम्म।
और अब तो टिकट किसी को दे लो, जीतते हैं यही।
हम्म। हम्म।
अब कहाँ वोट की, कहाँ जनता की जरूरत पड़ रही है इनको।
नहीं, वो कुकर हो रहा भाई, इलेक्शन कमीशन है देश में, इलेक्शन कमीशन है देश में,
नहीं, नहीं ऐसे ही हो रहा, क्यों नहीं है? कहाँ है इलेक्शन कमीशन, कहाँ है,
सुप्रीम कोर्ट है देश में, सुप्रीम कोर्ट का जिक्र कर रहे हैं आप।
कहाँ है, कहाँ पे है,
हम्म।
है कहाँ पे?
हम्म। दिल्ली में तो घूमते हो आप।
ये तो हम सब जगह घूमे और देश के बच्चे बच्चे को पता कि कौन सी एजेंसी कहाँ काम कर रही।
हम्म। हम्म।
और अभी नहीं, अभी तो ये इलेक्शन हो जाना तो उसके बाद में तानाशाही का रूप इसके बाद में देखने को मिलेगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
अभी होने दो इलेक्शन और इनको आने दो फिर, और उसके बाद में देखना।
नहीं, आप तो अभी कह रहे हो कि डेमोक्रेसी नहीं है, नॉर्थ कोरिया बना दिया, नॉर्थ कोरिया बना दिया होता तो आप बोल रहे होते इतने।
मैं तो अभी कहा नहीं, देखो ये भाई मैं तो अभी नॉर्थ कोरिया का उसका जिक्र करा ही नहीं, लेकिन ये चैनल वालों को सबको पता है, जो भाषा हम नहीं कह सकते वो आप कह रहे हैं, तो आपका कम से कम धन्यवाद है, आप नॉर्थ कोरिया तो कहने लगे।
आप कह रहे हो, ये मैंने नहीं कहा कि देश में डेमोक्रेसी खत्म है, नॉर्थ कोरिया बन गया।
नहीं हम अच्छा पता नहीं क्या किसी को,
भाई नॉर्थ कोरिया तो Rakesh Tikait इतना बोल पाते अगर नॉर्थ कोरिया बन जाता।
देखो हम तो तैयारी हैं, हमने तो बार बार कहा यहाँ पे तीन तरह के लोग देश में अब हैं।
हम्म।
यहाँ सीधी भर्ती अभियान चल रहा सबका, उस भर्ती अभियान में जा रहा, सरकार की पार्टी है एक, उस पार्टी में सब लोग शामिल हो रहे ज्यादातर, अभी और बहुत स्पीड से शामिल होंगे। तो हम तो ना तो शामिल होने वालों में, हम तो शहीदी वालों में हैं, आंदोलन करेंगे। तो हमने तो बार बार कहा कि इस आंदोलन में एक शहीदी टिकैत परिवार की जागी, सरकार जहां पे भी अड़ेगी, जहां पे भी वो चाहती हो वहां जाएगी, एक जाएगी।
हम्म। अच्छा, कितने साल हो लिए आंदोलन कर तो Rakesh Tikait सर?
पैंतीस साल, पैंतीस साल।
पैंतीस साल। पैंतीस साल में हमारे इलाके की जो समस्या है गन्ने की, मिल मालिक भुगतान नहीं करते, गन्ना किसान आज भी धरने पे बैठे, छियासी दिन हो लिए तकरीबन, हैं, चौदह दिन का सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, सालों हो जा।
हम्म, हाँ, बैठ बैठ
थारे पे पैंतीस साल में अपने इलाके की समस्या नहीं सुलझी आज लोग।
भाई हमने नहीं नहीं, हम खाली अकेले गन्ने की नहीं है, सारे देश की समस्या है, एग्रीकल्चर की पूरे देश की समस्या है।
हम्म। हम्म।
अगर देश में आंदोलन ना हो तो फिर क्या हो?
हाँ, नहीं, अपने इलाके की तो सुलझा लेते।
अगर आ, नहीं नहीं अपने नहीं, पूरे देश की हम बात करेंगे, हम उस इलाके से हैं, वहाँ रहते हैं, लेकिन हम पूरे देश की किसान की समस्या की बात करते हैं। देश में जमीनों के रेट बढ़ेंगे, और फसलों के दाम कम होंगे। ये एक बड़ी पॉलिसी चल रही है, क्योंकि यहाँ पे चाइना और यूएसए के कम बीच का एक देश चाहिए जहाँ की जनसंख्या ज़्यादा और वहाँ पर लेबर मिल जाए। ये दोनों का कंपटीशन है, उसके बीच में ये देश फंस रहा और हमारी जो सरकारें हैं ये इसकी गिरफ्त में है।
हम्म। आज सिर्फ बीजेपी सरकार, बीजेपी सरकार पर आप
तो यहाँ पे जमीन ज... है जी, नहीं नहीं, हाँ बीजेपी सरकार सुनती नहीं, पहले वाली सुन लेती थी।
कुकर सुने थे, एमएसपी आज लोग नहीं लगी।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, पहले वाली सरकारें बातचीत करती थी, कुछ समझौते करती थी वो।
हम्म।
अगर डब्ल्यूटीओ में समझौता होना है तो बातचीत करते थे, उसका रास्ता निकालते थे।
हम्म।
अब वाली तो है ही नहीं, अब वाली तो तानाशाही है।
अर्जुन मुंडा ने पांचवी बार भी कहा कि आके बात कर लो।
वो तो तेरह बार बातचीत करेंगे, काम करेंगे नहीं।
हाँ।
भाई इनके हाथ में नहीं ना कुछ भी।
हम्म।
अगर इनके हाथ में हो, अगर ये सरकार बीजेपी की सरकार होती तो ये काम करती, ये सरकार अटल बिहारी वाजपेयी की विचारधारा की होती तो बात करती, मुरली मनोहर जोशी की सरकार होती, उसकी विचारधारा होती तो बात करती,
हम्म। हम्म। तो आप ये कह रहे हैं,
आडवाणी की विचारधारा की पार्टी होती तो बात करती। अब तो एक ये
आप ये कह रहे हैं, हम्म।
गैंग है, पूंजीवाद का गैंग है, उस गैंग, बात तो सुन लो ना आप, मैं नहीं कह रहा, आप बात तो सुन नहीं रहे।
हम्म। हम्म। Modi और अमित शाह देश के गृह मंत्री और प्रधानमंत्री को कह रहे हैं आप। हम्म। हम्म।
हमने कहा कि पूंजीवादियों ने एक गैंग बनाया अपना, उस गैंग ने एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई, उस पॉलिटिकल पार्टी पर कब्जा कर लिया।
हम्म।
जिसकी सरकार है ये उस गैंग की पॉलिटिकल पार्टी है,
हम्म। गैंग की पॉलिटिकल पार्टी, और ये गैंग चला कौन रहा है?
उस गैंग की पॉलिटिकल पार्टी है। गैंग तो ऊपर वाले चला रहे,
कौन ऊपर वाले? खुल के बताओ भाई, इतनी जनता बैठी है आपके सामने,
आपको पता है ना, बताओ। पूंजीवाद, जो पूंजीवाद है वो इसको चलाता है पूरे सिस्टम।
नाम बताइए ना। Rakesh Tikait, हमारे इलाके लोग के लोग तो डरते नहीं है।
पूंजीवाद का कोई, पूंजीवाद का कोई नाम नहीं होता ना।
हाँ भाई, दो चार कुछ तो वो पूंजीवादी लोग होंगे।
पूंजीवाद का क्या नाम होगा, वो दिखाई नहीं देता, वो दिखाई नहीं देगा ना। पूंजीवाद का तो भाई अडानी है, ये है, ये उस पूंजीवाद का हिस्सा है।
हाँ, तो अडानी।
जैसे ब्राजील में है, ब्राजील हिंदुस्तान से कई गुना बड़ा है और वहां पे दो सौ अस्सी लोगों के पास में वहां की अस्सी परसेंट जमीन है।
हम्म। हम्म।
वहां पर हमारा जो आंदोलन चल रहा है, हम उनकी जमीन छीन रहे हैं अभी, और जो मजदूर है उसको किसान बना रहे हैं। तो ये आंदोलन ये नहीं कि भारत में चल रहा है, पूरी दुनिया में चल रहा है।
हम्म।
आपने देखा होगा अभी सोलह कंट्रियों में तो ट्रैक्टर से आंदोलन चल रहे।
हम्म। हम्म।
तो ये ट्रैक्टर ही इस आंदोलन का हथियार बनेगा और पूरी दुनिया में बनेगा।
हम्म। हम्म।
जब भी तो दिल्ली सरकार ट्रैक्टरों से डरती है।
तो चौधरी चरण सिंह किसान के नेता थे किसानों के या नहीं थे?
हाँ थे
और चौधरी चरण सिंह का पोता संसद में खड़ा होके कह रहा मुझे चरण सिंह दिख रहे narendra modi में, आपको दिख नहीं रहे।
भाई, उनको दिखाई दे रहा होगा। जैसे चैनल के लोगों को किसान आंदोलन दिखाई नहीं देता।
हमें तो चोखा दिख रहा, हमें दिख रहा जब तो आपको बुलाया है।
नहीं नहीं, हम ये बता रहे हैं ना, जैसे चैनल के लोगों को कैमरे जब धुंधले हो जाएंगे और कैमरा और कलम पे बंदूक का पहरा हो जाएगा तो फिर वे भी अपनी भाषा बदल देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और तीन तरह से आदमी भाषा बदलता है देश में।
हम्म।
पहली है अभी जैसे भर्ती अभियान सरकार का चल रहा, सुबह होगा कि भाई आप पार्टी में शामिल हो जाओ, आपको सम्मान देंगे, पद देंगे, आप बैठो आराम और एंजॉय करो।
हम्म।
फिर दोपहर के टाइम पे होगा, वो कहेंगे भाई आपको लाभ भी देंगे, आप जो लाभ लेना चाहते हो आप इंडस्ट्री चलाओ, टीवी चैनल चलाओ, कोई फैक्ट्री चलाओ, आपको कोई दिक्कत नहीं। और जैसे ही अंधेरा होगा फिर डंडा चलेगा, आपको आना तो जरूर पड़ेगा।
अच्छा, डंडा अंधेरे में चले।
राजा की नजर जिस पे पड़ेगी उसको जाना पड़ेगा।
तो जयंत चौधरी इन तीनों, जयंत चौधरी साहब जो है वो इन तीनों डील में से किसमें?
नहीं नहीं, आप ऐसे क्या एक ही, मैं नहीं कह रहा <clears throat> ऐसा नहीं है। ए, आप जो पहले गया उस सब उसका नंबर ले लो पहले, ये तो बाद में गया सबसे, इससे पहले तो बहुत जा रहे हैं, उनकी लिस्ट ले लो।
हम्म हम्म नहीं चले तो गए भाई। एक किसान नेता मेरे बेल्ट, मेरी बेल्ट का, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक बड़ा किसान नेता bjp के साथ चला गया और वो कह रहा है narendra modi मुझे, narendra modi में मुझे चौधरी चरण सिंह दिखाई दे रहे हैं।
एक ही क्यों ये कह रहा कि वो केरला, अरे कह रहा होगा अब जिसे दिखाई दे रहा होगा भाई वो तो वो बताओगा, हमें तो मिला नहीं कभी वो ना, हमें तो दिखता नहीं।
आपको नहीं दिख रहा? <laughs> आपको क्या दिख रहा है?
कोरिया इलेक्शन वहां पे भी होता है,
यहां किम जोंग कौन है?
हैं?
यहां कोरिया दिख रहा है तो किम जोंग कौन है?
आप बताओ, मैं आप मैं तीन नाम लूंगा, आप उसमें तो एक का नाम छंटो।
कोरिया आपको दिख रहा है? मैं तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का सबसे बड़ा ये लेकर बैठी हूं, तो कोरिया आपको दिख रहा है तो किम जोंग बताइए।
हाँ तो हम भी तो यही लेकर बैठे। अच्छा इनसे पूछ लो, बताओ ये बताओ कौन दिख रहा है? हाँ देखो देखो सारे बता देंगे। हाँ कभी, हाँ
अच्छा ये बताइए rakesh tikait जी कि किसानों की जो लड़ाई है, इस देश के किसान की लड़ाई गंभीर लड़ाई है।
हाँ जी, ज्यादा।
तम इस लड़ाई में न्यारे न्यारे कोई इंगे बैठा, कोई होंगे बैठा, चार होंगे पंजाब में, हरियाणा में, यूपी में, ये सारे न्यारे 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 हैं।
आपके पिताजी हर कहें के भाई हैं, आपके पिताजी हर कहें के भाई है,
चार भाई हैं,
इकट्ठे रह रहे, अलग अलग है,
ईबा के न्यारे हुए, बजाकत हो गए सबके।
क्यों ये नहीं? तो, तो ये भी तो बड़े हो गए,
हैं?
ये भी तो बड़े हो गए भाई। आपकी एक पीढ़ी नहीं चली।
हाँ,
किसान आंदोलन में 500 किसान संगठन है, हम उनके नाम नहीं जानते, भाषा अलग अलग है, विचारधारा अलग अलग है, हो गए जाने जाने, और सरकारों की सपोर्ट है।
मेरे घर भाई मेरे पिताजी आंदोलन नहीं कर रहे ना rakesh tikait जी, आप तो आंदोलन कर रहे हो, हैं?
नहीं, आप इकट्ठे क्यों नहीं रहे, इकट्ठे क्यों नहीं रहे भाई?
हम्म, मेरे पिताजी आंदोलन नहीं कर रहे।
एक पीढ़ी इकट्ठी नहीं रही। ये तो देखो क्या होता है कि जब हम यहाँ से इकट्ठे गए तो सब लोग संयुक्त मोर्चा इकट्ठा था, लेकिन वहां पर जाके बहुत लोगों की अपनी अलग विचारधारा हुई।
हम्म हम्म
कुछ लोग उसमें सरकार के शामिल हैं, उस आंदोलन में सरकार के लोग शामिल हैं, हाँ शामिल हैं सरकार के लोग।
अच्छा, हम्म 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 नाम बता पाएंगे आप?
नाम पता है, जो आरएसएस से लोग जुड़े हुए हैं, जो उनकी विचारधारा से है, तो वे वहीं तो है। उन्होंने जाकर पंजाब के लोगों को बहकाया और ये कहा कि एसकेएम को ख़त्म करेंगे, आपको लीडर बनाएंगे, आप ये मूवमेंट शुरू करो, और वहाँ पे किसानों पर लाठी चलवाई।
हम्म।
तो ये पूरा सरकार के गिरफ्त में कुछ लोग आए वहाँ पे, आम जनता को नहीं पता।
हम्म। तो आप ये कह रहे हैं कि आपका आंदोलन पंजाब में सरकार ने हाईजैक कर लिया,
एसकेएम उस आन नहीं, पंजाब सरकार नहीं, भारत सरकार, पंजाब सरकार नहीं, पंजाब में ये कह रहे हैं, भारत सरकार में कुछ पंजाब के अंदर कुछ किसान संगठन तोड़े, आरएसएस के लोग अपने उसमें संगठन में घुसाए, उन्होंने पूरी मोनोपोली बनाई और उसको वहां तक लेकर आए और एक षड्यंत्र रचा कि लीडर आप बनोगे, एसकेएम पीछे हो जाएगा, और एक आंदोलन ऐसी जगह खड़ा करेंगे कि आंदोलन पंजाब के बॉर्डर से आगे बढ़ेगा नहीं, वहां पर लाठीचार्ज होगा, बातचीत सरकार आपसे करेगी, तो लीडर आप होंगे, तो कुछ लोग एम्बिशियस हो जाते हैं।
पंजाब में हाईजैक कर लिया गया। हाँ, ये कह रहे हैं आप, भारत सरकार ने पंजाब के आंदोलन को हाईजैक कर लिया। हाँ, हाँ, हम्म, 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 हम्म। तो ये जो सरवन सिंह पंढेर और जगजीत सिंह डल्लेवाल,
हमने एक छह मेंबरी कमेटी बनाई है कि बातचीत करो, जो हो गया यहाँ से इकट्ठे शुरुआत कर देते हैं।
हाँ, जो हो गया वो हो गया, अब आगे इकट्ठे शुरुआत करो।
हम तो आज बीत गया, वो हो गया, आज इकट्ठे हो जाते हैं। हमने छह मेंबरी कमेटी बनाई है कि उनसे बातचीत कर लो, हमारे कुछ सवाल है, और उस पर फिर इकट्ठे आ जाओ।
हाँ,
इस आंदोलन को जहां है वहां से फिर उठा कर लेकर आएंगे।
हम्म, तो ये 24 के चुनाव तो बिल्कुल सामने हैं, और कई बार ऐसा होता है कि चुनाव के दबाव में सरकार कुछ जायज लंबी पुरानी मांगे जो होती है वो मान लेती है, तो ये चुनाव तो बिल्कुल सिर पर है।
जी, ये आंदोलन होता तो, तो पहले होता जब इकट्ठी बातचीत हो जाती, और दिल्ली का मूवमेंट नहीं होना चाहिए, अपने रिकॉर्ड कभी नहीं तोड़ने चाहिए।
हाँ, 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 हम्म, हम्म,
और कोई गलत फहमी में हो कोई हो, या हम भी गलत फहमी में रहें कि दिल्ली जो आंदोलन हो गया वो आंदोलन फिर दोबारा हो जाएगा, वो आंदोलन कभी दोबारा होगा ही नहीं ना।
अच्छा, हम्म,
वो आंदोलन एक वैचारिक आंदोलन था, उसके साथ में पूरा देश जुड़ा हुआ था।
हम्म,
आज वो विचार सबके साथ में जोड़ना, साझा करना, उस तरह का मूवमेंट खड़ा करना, वो तो सदियों में कभी-कभी होता है।
हम्म।
जो मेरठ के आंदोलन हो गए वो आंदोलन का
तो अब आप कह रहे हैं कि उतनी ताकत से आंदोलन को खड़ा करना मुश्किल है।
खड़ा करना मुश्किल होता है और अपने रिकॉर्ड कभी नहीं तोड़ने चाहिए।
हम्म, अच्छा, हाँ, ऐसा इसलिए भी हो रहा है क्या कि आप उधर संजीव बालियान को आशीर्वाद दे देते हो जाकर, bjp के नेताओं को आशीर्वाद दे देते हो?
लेकिन कुछ लोगों को ये रहता है कि नहीं नहीं हम वो हम हम वोट नहीं नहीं क्यों हम वोटर नहीं है क्या?
हम्म,
हम नोटा नहीं दबाने वाले, हम वोट देंगे और जिसको वोट चाहिए वो आएगा हमारे पास, क्यों नहीं आएगा?
हम्म, हम्म,
हमारे पास सब आए भैया, बच्चे वोटर हैं सब, तो आप वोट मांगने कैंडिडेट इनके पास में जाएगा, हमारे पास में भी आएगा।
हम्म,
हमने सबको दरवाजे खुले, सब आओ वोट मांगने, हम वोट देंगे।
हम्म। किसको वोट देंगे Rakesh Tikait, किसको वोट देंगे?
क्यों दें किसको पता है, हम नोटा नहीं दबाएंगे, वोट देंगे।
हाँ,
हाँ। <laughs>
लेकिन
देखो, देश में रहना है और देश के संविधान को मानना है तो वोट दो।
आप तो कह रहे हैं अभी कि भाई चुनाव हो ही नहीं रहे देश में, अभी आप कह रहे हैं वोट देंगे, तो अपनी बात में फंस गए Rakesh Tikait.
हम्म। चुनाव तो होता है ना। देखो, वोट देना एक अलग चीज है, वोट दे रहे हैं लेकिन वोट जा कहाँ रही वो सिस्टम अलग है।
हम्म।
किसी ने ईवीएम जो मशीन होती है इलेक्शन के बाद में वे कहाँ जाती है और कहाँ ठीक होकर वापसी आती है, किसी को पता है क्या?
हम्म। अच्छा Rakesh Tikait ये बताएं मुझे कि 2013 में अन्ना आंदोलन हुआ, सरकार हिल गई और सरकार बदल गई, तो Rakesh Tikait के आंदोलन में इतना दम क्यों नहीं है कि जिस बात के लिए वो पिछले इतने सालों से लड़ रहे हैं, ना गोला दे पाए, ना लाठी दे पाए, ना हल्ला काट रहे।
हाँ जी बताओ। हाँ जी। हाँ। हाँ। डरा हुआ, डरा हुआ विपक्ष देश में तानाशाहों को जन्म देता है।
हम्म।
जब विपक्ष ने जिनको चुनाव लड़ना है, जब वही नहीं है तो हम ही क्या कर लेंगे
हम्म। हम्म, हम्म।
भाई? हम कोई चुनाव नहीं लड़ रहे, हम तो अपनी बात कहते हैं और हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ नहीं है। जिसकी सरकार होती है, अगर सरकार गलत फैसले कोई करेगी तो हम उस सरकार के खिलाफ हैं।
तो ये यूपी की जो 80 में से 80 का नारा है,
भाई जब जिस देश का तानाशाह राजा हो जाएगा तो ज्योतिषी भी बेईमान हो जाएंगे।
हम्म, नहीं ज्योतिषी तो बेईमान नहीं है, 2022 में आ गए वापस।
भाई हम ये कह रहे हैं कि अब ये दो चीज और कहेंगे, अभी तो दो तीन नारे और लेकर आएंगे ना, नए नारे हैं जो बता देता हूँ, ये इलेक्शन से पहले अब आएंगे इनके नारे।
हाँ, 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 हाँ,
ये कहेंगे कि वन डे वन सीट,
हम्म,
कि हमने इतना काम करा कि हमने एक दिन में एक सीट जीती, तो 365 तो वे होगी।
हम्म, हम्म,
फिर उससे फिर आगे चलेंगे, फिर कहेंगे कि 370 धारा हटाई तो 370 को भाई 65 में 5 और जोड़ दो तो 370 वे होगी।
हम्म। तो Rakesh Tikait ये कह रहे हैं कि बीजेपी का 370 जो है, बीजेपी 370 पार जा रही है।
हम नहीं कह रहे, हम नहीं, हम नहीं कह रहे भाई ये, ये कोई इनको वोट थोड़ा दे रहा कोई, ये तो कागजों में जिताते हैं।
हाँ,
हारे हुए कैंडिडेट को बीजेपी का हारा हुआ कैंडिडेट जीत का सर्टिफिकेट लेकर जाता है, भर्ती हो जाओ जीत की पक्की गारंटी इनके यहाँ।
हम्म, हम्म,
हाँ यही तो होता है सब जगह।
बजा दीजिए ताली। <laughs>
हाँ
हाँ,
भाई उत्तर प्रदेश के चुनाव में क्या हुआ, यही तो हुआ।
हम्म, हम्म। तो 2022 का चुनाव भी आपकी नजर में फेयर इलेक्शन नहीं था, तो आप जो वोट दोगे क्या गारंटी है कि आप जो वोट दे रहे हो वो सही जगह जा रहा है कि नहीं जा रहा है?
आप नहीं था,
तो एक आंदोलन तो इस पर भी करना चाहिए Rakesh Tikait को।
हमें नहीं पता भाई। हम तो वोट, वोट किसको देंगे हम दे देंगे, जिसको वोट दी गारंटी तो उसकी रहनी चाहिए।
हम्म,
अब बैंक में पैसे रखे और कोई निकाल कर ले गया और झोला लेकर उसे रास्ते में गिनता जा रहा तो बैंक वाले की थोड़ा कोई गलती है।
हम्म।
जो छीन कर ले जाएगा वो तो लेकर जाएगा। अगर कैश को आप सड़क पर ऐसे गिनती करोगे तो तो लूट कर ले जाएगा कोई ना कोई।
हम्म।
तो अपनी वोट की पहरेदारी भी जो चुनाव लड़े उनको करनी चाहिए।
यूपी में 80 में से 80 सीट का जो नारा है, आप उत्तर प्रदेश से आते हैं, खाटी देहाती ठेठ बेल्ट से आते हैं, और ये मुजफ्फरनगर, बड़ौत, बागपत, सहारनपुर, खतौली, कैराना, ये सारी सीटें खासतौर से मैं अगर कहूं जयंत चौधरी के जाने के बाद थोड़ी सी डाइसी दिखती हैं। पिछली बार बासठ जीती bjp ने, इस बार आपको क्या लगता है उत्तर प्रदेश कुछ?
क्या पता जब जाइए कह रहे कि हमारी चार सौ से ज्यादा होगी तो इसको रिन्यूअल कर लो, क्यों इलेक्शन करवा रहे हो?
हम्म हम्म
एक कोर्ट से ऑर्डर ले आओ भाई, जब जीत तो रही हैं तो क्यों खर्चा करवा रहे हो जनता का, अपना रिन्यूअल कर लो इसको।
नहीं भाई, ये तो पॉलिटिकल पार्टी है वो।
ये अजय फिर आप कहोगे कि कोरिया नहीं है तो फिर तो कोरिया ही है ना, इलेक्शन तो वहां पे भी होता है।
हाँ। नहीं तो ये कहना, ये ये तो सारी राजनीतिक पार्टियों का अधिकार है भाई कि वो ऐसा नारा लगाएं।
तो फिर इलेक्शन हो जान दो ना, फिर इलेक्शन हो जान दो, जो जीतता अपना जीत जाएगा।
हाँ नहीं, मैं तो पूछ रही हूँ।
लेकिन हमने ये कहा कि पॉलिटिकल पार्टी वाले जो भी हैं अपने पहरेदारी जरूर करनी चाहिए उसको।
हम्म आपके हिसाब से उत्तर प्रदेश में डेंट लगेगा bjp को?
हमें है जी,
डेंट लगेगा bjp को?
हम नहीं कहते किसी को क्या लगेगा, हम पॉलिटिक्स में ज़्यादा बात करते ही नहीं, हम तो अपनी वोट दे देंगे।
हम्म हम्म नहीं, पॉलिटिक्स तो ठीक ठाक करते हैं आप, पॉलिटिक्स तो नाना करते खूब कर लेते हैं आप।
नहीं नहीं ना ना, हम नहीं।
दो दो बार आप चुनाव लड़ लिए,
हाँ चुनाव लड़े, चुनाव
तो बिना पॉलिटिक्स किए तो लड़ा नहीं।
बीमारी थी हमारे भी चुनाव लड़ने की,
हाँ।
वो भूत उतर गया हमारा, हमको ज्ञान प्राप्त हो गया चुनाव का।
हाँ।
अब हम चुनाव की तरफ को पैर करके भी नहीं सोएंगे।
भगा दिए जनता ने, भगा दिए जनता ने।
हैं? हाँ, हम चुनाव की तरफ को पैर करके भी नहीं सोएंगे।
तो ये तो समझ आ गया ना rakesh Tikait जी कि चुनाव लड़ना आसान नहीं है इस देश में, ये तो समझ में आया। आंदोलन ज्यादा आसान है।
हाँ, आंदोलन करना आसान है, जेल जाना भी आंदोलन में आसान है,
हम्म हम्म
ठीक है, जेल भी तो जाना चाहिए फिर।
अब दो तीन गंभीर सवाल पूछती हूं मैं आपसे।
हाँ गंभीर पूछो।
इस देश का किसान आपकी तरफ उम्मीद से देखता है और आप पर आरोप लगते हैं कि आप आंदोलन करते हैं और फिर मांडवाली कर लेते हैं सरकार के साथ, किसान को छोड़ देते हैं।
हाँ जी, समझौते।
लखीमपुर एक छोटा सा और जोड़ देती हूं इसमें, लखीमपुर खीरी में यही हुआ और बहुत सारी और घटनाएं भी हैं जिसमें भले ही साक्षी मलिक और बाकी जितने भी ओलंपियंस पहुंचे अपने मेडल बहाने, आप वहां पहुंचे और सरकार की तरफ से आपने समझौता करा दिया, मांडवाली कर ली और कॉज यानी कि मकसद अधर में छूट गया।
अब लखीमपुर खीरी में आठ डेड बॉडी रखी हुई है, उनकी माँ, उनके परिवार, उनकी बहनें उस डेड बॉडी के पास में है।
वे कितने दिन रखी जा सकती थी?
हम्म।
ग्यारह लोग वहाँ पे थे, उनके परिवार के लोग थे, उनकी परिवार के लोगों से और एसकेएम के लोगों से पूरी सहमति बनी। जो यहाँ पे मैडम हैं कमिश्नर साहब, वो समझौते में थी।
हम्म।
आजकल के जो डीजीपी है उत्तर प्रदेश के, वो समझौते में थे
हम्म हम्म हम्म।
और सबकी सहमति से वो एक समझौता हुआ।
हम्म।
अब एक तो ये है कि उस टाइम के जो बहुत लोगों ने क्या करा कि जो विपक्ष में जो लोग थे वो चाहते थे कि सरकार एक गिरे यहाँ पे खोर खून खच्चर हो।
हाँ।
दोनों तरफ से लोग डेड, दोनों तरफ से लोगों की डेड।
लेकिन Rakesh Tikait उस समझौते के बाद, वो समझौता तो चलिए एक क्रूशियल नोड पर था, परिस्थिति वैसी थी, डेड बॉडीज रखी हुई थी, लेकिन उस समझौते के बाद Rakesh Tikait कभी क्यों घर से बाहर नहीं निकले?
हाँ।
ये आवाज क्यों नहीं उठाई कि किसानों पर से जो मुकदमे वापस लेने का वादा हुआ वो क्यों नहीं हुआ?
नहीं नहीं, हम हम सब जगह निकले। मुकदमे वहां के किसानों के सब वापसी हुए।
हाँ।
उन किसानों पर मुकदमे रहे जो हत्या में पुलिस ने दर्शाए, क्योंकि हत्याएं तीन उधर से भी थी जो भीड़ से हत्याएं हुई, और सुप्रीम कोर्ट ने इसको संज्ञान लिया और इस केस को पूरे को एक फाइल में इसको बंदित किया और ये केस पूरा सुप्रीम कोर्ट में चला हुआ है।
हम्म। हम्म।
जहां तक <coughs> आंदोलन है वहां पे बहुत बड़ी बड़ी आंदोलन और मीटिंगें हुई
हम्म।
और सरकार से बातचीत उसके बाद में फिर नहीं हुई, ना सरकार ने फिर बातचीत करी। फिर वही दौर आ जाता है कि 22 जनवरी 2021 के बाद में हमारी फिर सरकार से कोई बात हुई नहीं। फिर तो देश में आंदोलन हो रहे पूरे देश भर में।
एमएसपी को लेकर अब जो बातचीत चल रही, Rakesh Tikait इस देश के किसानों को क्या कहेंगे कि एमएसपी की लड़ाई को, लीगल गारंटी को और स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक एमएसपी लागू करने को लेकर जो लड़ाई आप लड़ रहे हैं, इस देश के किसानों को क्या आश्वासन देंगे कि उस लड़ाई का हल नहीं निकलेगा तब तक Rakesh Tikait ना आंदोलन खत्म करेंगे, ना घर वापस जाएंगे, ना लड़ाई बंद करेंगे?
हाँ। नहीं, घर वापसी कहाँ से नहीं है, घर का अभी कोई आंदोलन चल रहा कि मैं नहीं नहीं, हम एक दिन के लिए आ रहे, कोई हमारा धरना नहीं है।
चौदह तारीख को आप आ रहे हैं रामलीला मैदान। हम्म।
कभी धरना होगा और कोई चीज़ होगी तो लड़ाई देखी जाएगी।
हम्म।
एमएसपी गारंटी कानून, क्योंकि ये एक बड़ा केस उलझा रखा है।
हम्म।
आम लोगों की धारणा ये है कि एमएसपी में बहुत खर्चा होगा, क्योंकि कुछ लोग हैं जो पूंजीवाद है वो इस चीज तरह की चीज़ें बताता है।
हम्म। हम्म।
हमने कहा कि जो सरकार को खरीद करनी है, प्रोक्योरमेंट करना है, वो सरकार कर ले, लेकिन जो व्यापारी खरीद करता है वो एमएसपी से कम पे खरीद ना करे।
हम्म।
हम ये गारंटी चाहते हैं।
हम्म। नहीं, कितनी उम्मीद है आपको कि ये कब तक?
आप पूरा ये होगा, ये होगा, लेकिन जब पूरे मूवमेंट शुरू हो जाएंगे तो सरकार फिर करेगी कि देखो जी हमने कर दिया और इसके बाद में कोई समस्या देश में नहीं रही।
हाँ। हम्म। ठीक है।
ये प्रधानमंत्री जी इसकी घोषणा करेंगे और घोषणा कर कर फिर आम लोगों में किसान को जब आंदोलन किसान दोबारा करेगा, फिर कह लीजिए देखो ये किसान तो फिर आंदोलन कर रहे, हमने तो खत्म कर दी।
हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म।
समस्या किसान की गांव के पटवारी से लेके और ऊपर तक है, खाली अकेली एमएसपी समस्या नहीं है, और भी समस्या है, और भी समस्याएं हैं।
हम्म। नहीं है, बड़ी गंभीर और समस्याएं हैं। Rakesh Tikait, मैं अं-, मैं अंत में ये आश्वासन तो दे सकते हैं इस देश को कि आंदोलनकारी ही रहेंगे, अब आप चुनाव नहीं लड़ेंगे?
हमने तो बता दिया चुनाव बहुत बड़ी बीमारी है, इसकी तरफ कोई मत जाना।
हम्म। नहीं, बाकियों को क्यों मना कर रहे हैं आप?
नहीं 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 नहीं, जिसको तजर्बा लेना वो ले सकता है।
हाँ।
चुन-, भागते हुए को रोकना नहीं चाहिए, नहीं तो टक्कर मार के जाकर हम नहीं किसी को रोकते।
हाँ। चलिए, तो हम उम्मीद करते हैं कि जो आंदोलन किसानों को लेकर है, इस देश के किसान जिन समस्याओं से पीड़ित हैं उन समस्याओं को न सिर्फ सरकार बल्कि जो आंदोलन करने वाले लोग हैं वो भी गंभीरता से एड्रेस करें और कम से कम उन समस्याओं से निजात किसानों को मिल पाए। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद जी, सबका धन्यवाद।